Hello friends, मैं राजकुमार धाकड़ स्वागत करता हूं आपका Raj Agriculture Education चैनल में। दोस्तों ये वीडियो हमारा 15 दिन गैप के बाद आ रहा है क्योंकि मैं कुछ काम से आउट ऑफ स्टेशन चला गया था। तो दोस्तों आज के बाद हमारे सारे वीडियोस कंटिन्यूस आएंगे और हम सारे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को कवर करेंगे। अगर टाइम मिलेगा तो मोस्ट ऑफ सारे सिलेबस को कंप्लीट कर देंगे। तो दोस्तों आप बने रहिए और हर रोज़ हमारा अपडेट चेक करिए। दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलिए चैनल को और हमारे बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि हम जैसे भी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। और दोस्तों पूरा वीडियो देखना ना भूलें क्योंकि हर पॉइंट पर हमने विशेष देखकर कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज दी है। तो चलो दोस्तों चलते हैं हमारे टॉपिक पर।
तो समय को न वेस्ट करते हुए चलते हैं हमारे टॉपिक। तो दोस्तों जीएम क्रॉप क्या होते हैं? The crop in which one or many of its traits are altered or enhanced through a processing of genetic engineering is known as GM crop. GM crop means genetically modified crops. तो दोस्तों इसमें क्या बोलते हैं? The crop in which one or many means या तो एक या एक से अधिक, वन और मेनी ट्रेट्स मतलब ट्रेट्स की कैरेक्टर are Altered बदल दिए जाते हैं और उसमें कोई नया जोड़ दिया जाता है, एनहेंस करना, न्यू इंप्रूव करना, किसके थ्रू? जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू। जो जेनेटिकली टूल्स होते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग के टूल्स होते हैं उनके थ्रू। तो दोस्तों वो एक नया डीएनए सीक्वेंस बन जाता है, एक नई क्रॉप बन जाती है। तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? जीएम क्रॉप बोलते हैं। मीन्स टोटली मॉडिफाइड कर देते हैं किसी कैरेक्टर को। तो दोस्तों जैसे कि एग्जांपल है BT cotton developed against cotton bollworm, very important point है दोस्तों, याद रखिए इसको। किसके लिए? कॉटन बॉलवर्म एक लेपिडोप्टेरान इंसेक्ट है दोस्तों, तो इसको याद रखिए कॉटन बॉलवर्म के लिए इसको डेवलप किया गया था। किसके लिए दोस्तों? कॉटन बॉलवर्म के लिए। Bacillus thuringiensis is a soil bacterium. तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि जो बीटी, जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो बैक्टीरिया आइसोलेट किया था, तो कहाँ से आइसोलेट किया था दोस्तों? सॉइल से किया था, ये सॉइल बैक्टीरिया में। That produce protein lethal to insect larvae. दोस्तों ये क्या है कि ये प्रोटीन लीथल, ये क्रिस्टल प्रोटीन बनाता है जो कि लीथल होती है, मीन्स हार्मफुल होती है। किसके लिए? इंसेक्ट लार्वी के लिए। और ये क्या करते हैं दोस्तों, The affect the digestive system of bollworm, और उसके डाइजेस्टिव सिस्टम को अफेक्ट करती हैं, जिससे उनको क्या होता है दोस्तों, डिहाइड्रेशन हो जाता है, दस्त लग जाती है और इसके डिहाइड्रेशन के कारण उनकी मौत हो जाती है। तो यही उन्होंने सिस्टम यूज किया था, इसी कंसेप्ट के कारण ये सक्सेसफुल रहा। The gene responsible for this effect is Cry1AC, very very important है दोस्तों, 5 स्टार लगा लीजिए इसके आगे। Cry1AC जो है इसमें यूज किया था। तो ये जो Cry1AC gene है जो कि बीटी से इसको आइसोलेट किया और बीटी को सॉइल से आइसोलेट किया और इसको किस में ट्रांसफर किया, बीटी कॉटन में, जो कि लेपिडोप्टेरान जो इंसेक्ट की लार्वी थे वो उनको उनके लिए ये बहुत हार्मफुल रहा। GM cotton is only crop permitted by genetic engineering approval committee. तो दोस्तों जो आपको इसको शॉर्ट फॉर्म में GEAC बोलते हैं, जेनेटिकली इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी। एक ऐसी कमिटी होती है जो GM crops होते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होते हैं, उनका परमिशन देती है। मीन्स उनका परमिशन हमें ग्रो करने से पहले सबसे पहले ये GEAC committee से अप्रूवल लेना रहता है। और ये कमिटी किसके अंडर काम करती है, under the ministry of environment and forestry. तो दोस्तों ये जो GM crop permit किया गया, फर्स्ट परमिट ऑन मार्च 2002। तो याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, मार्च 2002 में इसको परमिट किया इंडिया में। कब? मार्च 2002, GM मतलब बीटी कॉटन को। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिए। BT cotton variety developed by Mahyco, तो ये मैच 12, मैच 162 और MFCH 184 for southern state. Mean southern state में कौन से दोस्तों, अपना कर्नाटका, तमिल, जो केरला वगैरह, आधा अपना महाराष्ट्र, ये सभी सदर्न स्टेट हैं, साउथ इंडिया, आंध्रा, तेलंगाना, ये इसको इसके लिए डेवलप किया था। ये माइको का MECH 12, MECH 162। तो दोस्तों इसको मैच कर लीजिए आप, इसका शॉर्ट फॉर्म में कैसे याद रहेगा, MECH match 12 और मैच 162। तो दोस्तों 12 12 दोनों में आ रहा है तो 6 बीच में घुसा दिया, तो ये दोनों वैरायटी आपको याद रह जाएंगी। और MFCH 184 for southern region south India के लिए। एंड जो अनदर वैरायटी डेवलप की थी दोस्तों RCH 134 और RCH 138 suitable for north India के लिए। तो दोस्तों ये इसमें पूछ लेते हैं कि इनमें से कौन सी जो बीटी कॉटन की वैरायटी है जो साउथ इंडिया के लिए सूटेबल है और कौन सी है। तो दोस्तों जो मैच 112, मैच 162 और MFCH जो मैच है ना तीनों, ये कहाँ पे ज़्यादा सूटेबल है, ये साउथ इंडिया के लिए बहुत मैच करती हैं।
और दोस्तों जो RCH 134, RCH 138, 134, 138, 4 का डिफरेंस है, याद रखें, याद रह जाएगा इसमें 4 का डिफरेंस है। तो इस किसके लिए दोस्तों? नॉर्थ इंडिया के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिए। इसको 2002 में परमिट किया था। उसके बाद क्या हुआ, Mahyco collaborated with the Monsanto to developed BT variety that one is Bollgard 1। तो दोस्तों माइको ने मोनसेंटो के साथ कोलैबोरेशन किया और एक वैरायटी डेवलप की बीटी के लिए, बीटी की। तो ये कौन सी थी? बोलगार्ड 1, ये भी कॉटन बॉलवर्म के लिए थी। तो इसमें उन्होंने क्या किया है, यूजिंग Cry1AC gene, उन्होंने भी सेम वही जीन यूज किया, Cry1AC gene. इस जीन का नाम याद रखिए दोस्तों। Recently BT variety developed as Bollgard second having both gene. तो दोस्तों ये इसको याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो बोलगार्ड सेकंड वैरायटी है इसमें कौन सी है, Cry1AC and Cry2AB, ये दोनों जीन्स का यूज किया है इन्होंने। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये वैरायटी किसने डेवलप किया, माइको एंड मोनसेंटो के कोलैबोरेशन से। First transgenic crop was BT tobacco. तो ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है दोस्तों कि सबसे पहले ट्रांसजेनिक क्रॉप कौन सी है, तो बीटी टोबैको है दोस्तों। 1987, आपको ईयर भी याद रखें, 1987 में इसको डेवलप किया था बीटी टोबैको को। Country having first position in transgenic plant. दोस्तों सबसे ज़्यादा ट्रांसजेनिक जो क्रॉप्स हैं यूएसए में ग्रो होती हैं। कहाँ ग्रो होती हैं दोस्तों? यूएसए में ग्रो होती हैं। और हमारे इंडिया तो बहुत पीछे है। Rank of India for transgenic plant is fourth. दोस्तों ये बहुत पुराना डाटा है, लेकिन अभी हम एक पायदान पीछे खिसक के पांचवें पर पहुंच गए हैं। अगर आपको फिफ्थ ऑप्शन मिलता है, फोर्थ नहीं मिलता है, तो आप you can make it answer fifth. The position of transgenic plant in world in area. तो सबसे ज़्यादा दोस्तों सोयाबीन है, सेकंड पे मेज है, एंड थर्ड पे कॉटन है, एंड फोर्थ पे कैनोला है। लेकिन कैनोला अभी दोस्तों तीसरे नंबर पे आ गया है, तो आप इसको भी देख सकते हैं, ये कैनोला की भी रैंक चेंज हो गई है। Mostly GM traits are used as a herbicide resistant. तो दोस्तों मोस्टली जीएम ट्रेट्स जो होते हैं हर्बिसाइड रेसिस्टेंट यूज करते हैं। अब आप इसको कैसे समझेंगे? हर्बिसाइड मीन्स मान लो कि एक ग्लाइफोसेट है, अगर हम किसी क्रॉप को ग्लाइफोसेट रेसिस्टेंट कर देते हैं तो अगर वो क्रॉप उसके अलावा ग्लाइफोसेट नॉन सिलेक्टिव हर्बिसाइड है तो वो क्या करेगा कि सारी क्रॉप क्रॉप को छोड़ के सभी वीड्स को मार देगा, एक्सेप्ट हमारा जिस क्रॉप को हमने डेवलप किया है उसको छोड़ के। तो दोस्तों वो क्रॉप नीट एंड क्लीन रहेगी, उसकी यील्ड भी अच्छी रहेगी क्योंकि उसमें हर्बिसाइड का कंपटीशन जीरो हो जाएगा। Mostly GM traits are used as a herbicide resistant traits followed by quality improvement and insecticide resistant traits. क्योंकि आपको पता है दोस्तों घास के कारण बहुत सारा हमारा नुकसान होता है, हमारी यील्ड बहुत कम हो जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है genetically modified mustard. These are glyphosate resistant mustard. तो दोस्तों आप सोचिए कि ये कैसी मस्टर्ड बनाई गई है। तो अगर हम इस पर ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड स्प्रे करते हैं तो मस्टर्ड को छोड़ के सब मर जाएगा, मीन सारा घास मर जाएगा। और ये इतना अच्छा फायदेमंद है, हमारा खेत एकदम साफ दिखेगा, मस्टर्ड के अलावा उसमें कुछ नहीं दिखेगा, तो कितनी अच्छी यील्ड आएगी। तो ये बहुत अच्छा अचीवमेंट है। Developed by Proban agro seed company. तो दोस्तों प्रोबन एग्रो सीड कंपनी ने इसको डेवलप किया है। किसको? ग्लाइफोसेट रेसिस्टेंट मस्टर्ड को। Proban agro seed company limited and ancillary company of Bayer crop science. तो दोस्तों ये बायर क्रॉप साइंस पहले ये बाद में बना है, पहले इसको प्रो एग्रो सीड कंपनी बोलते थे, जर्मनी की है। Project on Indian mustard oil which higher beta carotene is initiated by Tata energy research institute. तो दोस्तों टेरी इसको बोलते हैं, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं। Tata energy research institute. Variety developed by Brassica juncea, Teri Unnat Teri Uttam. तो दोस्तों ये बहुत सिंपल है, याद रखना, तेरी उन्नत और तेरी उत्तम। नेक्स्ट हमारा golden rice, it's a genetically modified rice. तो दोस्तों गोल्डन राइस तो ये कैसी है? जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है। और दोस्तों इस जो जीएम राइस है ये विटामिन ए का रिच है, तो इसको इसीलिए क्योंकि जो विटामिन ए होता है कैरोटीन के कारण येलो हो जाता है, तो येलो के कारण इसको गोल्डन राइस नाम दिया है। तो कलर भी पूछ लेते हैं कि गोल्डन राइस का कलर क्यों येलो, हल्का येलो होता है, तो इस कारण इसको नाम दिया golden rice. Having a carotene rich rice. तो जो कैरोटीन होता है उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? विटामिन ए का प्रीकर्सर बोलते हैं। नेक्स्ट है super rice, developed by doctor Gurdev Singh Khush. ये दोस्तों ये पूछा जाता है कि सुपर राइस किसने डेवलप किया था, तो इसको डेवलप किया था गुरदेव सिंह खुश ने एट IRRI।
International rice research institute में इसको डेवलप किया था, which would bring an improvement of 25% of over present day varieties. तो दोस्तों इसकी यील्ड काफ़ी अच्छी थी और इसने 25% मोर यील्ड दिया। नेक्स्ट है hybrid rice, first time in world developed in China in 1974 by Professor Long Ping Yung, hence known as a father of hybrid rice. दोस्तों दुनिया में सबसे पहले जो हाइब्रिड राइस दिया था वो चाइना ने दिया था। जो प्रोफेसर लॉन्ग पिंग युंग जो थे उन्होंने सबसे पहले हाइब्रिड राइस बनाया। उसके बाद हमारे इंडिया ने बनाया, आपको सबको मालूम है सेकंड पर हमारा इंडिया आता है जिसको टीएनयू ने बनाया था। India is the second developed hybrid rice after China, that is MGR1, earlier name is QRH1। पहले दोस्तों इसको QRH1 बोला था, Coimbatore rice hybrid 1, Coimbatore rice hybrid 1। अब इसका नाम बाद में बदल के MGR1 कर दिया। Developed by first TNU Coimbatore, PRH1 और P1146 developed by IRI। दोस्तों बाद में ये IRI ने डेवलप किया था, तो बहुत इम्पोर्टेंट है हमारा इंडिया सेकेंड है फर्स्ट टाइम हाइब्रिड डेवलप करने के मामले में। नेक्स्ट है hybrid mustard developed by DRM, director of rapeseed and mustard research, Bharatpur Rajasthan. दोस्तों ये एक ऐसा एरिया है भरतपुर, मुरैना, भिंड और जो इसमें सबसे ज़्यादा मस्टर्ड होता है। दोस्तों ये एरिया ऐसे लगते हैं, इस समय तो फूलों की बहार हो गई, पूरा एरिया येलो येलो हो गया होगा। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ इसीलिए यहाँ पर इसका DRMR stabilise किया है। Variety develop by DMR NRC HB 506, NRC hybrid HB 506, first hybrid mustard in India. तो याद रखिए दोस्तों ये NRC HB 506 ये फर्स्ट हाइब्रिड मस्टर्ड का, अदर is NRC B HB 1। तो कंफ्यूज नहीं होना, 506 पहला हाइब्रिड है। Super beet, the research on super beet is a progress at director of wheat research Karnal. तो ये याद रखिए दोस्तों, डायरेक्टर ऑफ वीट रिसर्च कहाँ पर है? करनाल है। ऐसे ही डायरेक्टरेट ऑफ मस्टर्ड रिसर्च कहाँ पर है? भरतपुर में है। Directorate of rapeseed mustard research कहाँ पर है? भरतपुर में है। प्लीज याद रखिए, सभी बहुत इम्पोर्टेंट है।
It was expected to come by 2005, yield increase 15-20%। और दोस्तों जो सुपर वीट बनाता है ये 15 से 20% ज़्यादा यील्ड देता है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी उपलब्धि है देश के लिए, कितना सारा यील्ड देना, इससे जो गरीब जनता है उनको भी सस्ते दाम में वीट मिल पाएगा। Thank you दोस्त, आप thank you very much, आप लोगों ने हमारा कंप्लीट वीडियो देखा और ऐसे ही देखते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम भी बहुत नज़दीक आने वाले हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।